Hi guys, welcome to my gharelu nuskhe channel. आज मैं आपको बताऊंगी नवजात शिशु और बच्चों की मालिश कैसे करनी चाहिए और कितने टाइम के लिए हमें करना चाहिए। चलिए जानते हैं। छोटे बच्चों की मालिश प्रतिदिन यानी कि रोज़ाना हमें 10 से 15 मिनट तक का करना ज़रूर करना चाहिए और अवश्य करना चाहिए, जिनसे उनकी मांसपेशियां और जोड़ मजबूत बन सके। मालिश करने के लिए बादाम का तेल, जैतून का तेल, बेबी ऑयल का प्रयोग हम कर सकते हैं। इनसे शरीर में नमी भी बनी रहती है और त्वचा नरम होती है, सॉफ्ट होती है। मालिश हमेशा नीचे से ऊपर की ओर करी जाती है ताकि खून का दौर जो है दिल की ओर जा सके। हाथों और पैरों की नीचे से ऊपर मालिश करें। छा, छाती पर दोनों दिशाओं में दिल बनाते हुए मालिश करें। मालिश और, और नहलाने में करीब पंद्रह मिनट का अंतर होना चाहिए या रखना चाहिए। मालिश करने के बाद बच्चों को तुरंत कपड़े पहना दे, पहले वाले ही कपड़े उनको पहना दे, ढीले ढाले कपड़े उनको पहना दे ताकि बच्चों को ठंड ना लगे। बच्चों को कपड़े से पहनाने से पहले ही या नहलाने से पहले ही उनका लोशन, पाउडर और गुनगुना पानी पहले से ही तैयार करके रख ले। बच्चे को अधिक देर तक खुला ना रखें और जहाँ पर आपकी हवा कम है वहाँ पर ही लेटा करके बच्चे को मालिश करना चाहिए। मालिश रोज़ करना चाहिए। और हाँ, मालिश करने से करीब 10 मिनट पहले और 10 मिनट तक बाद बच्चे को फीड ना कराए, ना अपना दूध दे और ना ही बच्चे को बोतल का दूध दे। उसमें 10 मिनट का अंतराल रखें। 10 मिनट के बाद ही आप उनकी मालिश करें और मालिश करने के बाद भी 10 मिनट बाद ही बच्चे को फीड कराएं। नहलाने के तुरंत बाद फीड दे सकते हैं या उनको बोतल का दूध तुरंत ही नहाने के बाद दे सकते हैं। बच्चों को दिन में 11-12 बजे के बाद करीब थोड़ी सी धूप हमें उसे बच्चों को अवश्य लगानी चाहिए। विटामिन डी मिल सके, प्रयास करें कि शीशे से ही धूप आ जाए तो बेहतर है। ऐसी ही जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें, बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद।